नमस्कार, Chanakya IAS Academy के संपादकीय विश्लेषण में आपका स्वागत है। हमेशा की तरह इस वीडियो की शुरुआत करते हैं कल के पूछे गए प्रश्न से। कल प्रश्न पूछा गया था कि प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना निम्न में से किससे संबंधित है। चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए संगठित क्षेत्र, ऑप्शन बी असंगठित क्षेत्र, ऑप्शन सी संगठित एवं असंगठित क्षेत्र और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन बी असंगठित क्षेत्र। यह रहा आज का वस्तुनिष्ठ प्रश्न। प्रश्न है कि भारतीय खाद्य निगम निम्न में से किस मंत्रालय के अंतर्गत है। चार ऑप्शन है। ऑप्शन ए कृषि लागत एवं मूल्य आयोग, ऑप्शन बी कृषि एवं कृषक कल्याण मंत्रालय, ऑप्शन सी उपभोक्ता मामले खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण मंत्रालय और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। कमेंट सेक्शन में आपके जवाब का इंतजार रहेगा। अब हम देखते हैं आज का टॉपिक। आज हम फाइनेंशियल एक्सप्रेस में पब्लिश एक आर्टिकल जिसका शीर्षक है how India got PDS delivery right पर चर्चा करने वाले हैं। यह आर्टिकल जीएस पेपर थर्ड में शामिल विषय जन वितरण प्रणाली, उद्देश्य, कार्य, सीमाएं, सुधार, बफर स्टॉक तथा खाद्य सुरक्षा संबंधी विषय के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है। चलिए देखते हैं इस आर्टिकल को विस्तार के साथ। इस आर्टिकल का आधार है पीडीएस में सुधार एवं तकनीक का प्रयोग। पीडीएस यानी कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली यह देश में खाद्य अर्थव्यवस्था के प्रबंधन के लिए सरकार की नीति का एक महत्वपूर्ण अंग है। सार्वजनिक वितरण प्रणाली अनुपूरक स्वरूप की होती है और इसका उद्देश्य किसी परिवार या समाज के किसी वर्ग को इसके अंतर्गत वितरित किसी वस्तु की समस्त आवश्यकता उपलब्ध कराना नहीं है। 1960 के दशक में खाद्य संकट की कमी को दूर करने के लिए सार्वजनिक वितरण प्रणाली या पीडीएस को प्रारंभ किया गया था। हरित क्रांति के परिणाम स्वरूप राष्ट्रीय खाद्य उत्पादन में वृद्धि हुई, इसलिए पीडीएस के पहुंच का विस्तार 1970 और 1980 के दशकों में अत्यधिक निर्धनता वाले जनजातीय क्षेत्रों तक किया गया। प्रारंभ में पीडीएस की प्रकृति सार्वभौमिक थी, परंतु भारत सरकार ने गरीबों पर ध्यान केंद्रित करते हुए उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम यानी कि लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली की शुरुआत की। फिर आगे चलकर 2000 ईस्वी में भारत सरकार के द्वारा अंत्योदय अन्न योजना को प्रारंभ किया गया, जिसका उद्देश्य गरीबी रेखा से नीचे की आबादी के निर्धनतम वर्ग की भुखमरी को समाप्त करना था। फिर राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अंतर्गत सार्वजनिक वितरण प्रणाली के क्षेत्र को व्यापक किया गया।
तो हम यहां पर यह देखते हैं कि 1960 के दशक में जिस सार्वजनिक वितरण प्रणाली को प्रारंभ किया गया, तब से लेकर अब तक इसके स्वरूप में परिवर्तन हुआ है। प्रारंभ में सार्वजनिक वितरण प्रणाली एक कल्याण आधारित उपाय या साधन थी, परंतु नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 के अंतर्गत सार्वजनिक वितरण प्रणाली एक अधिकार आधारित खाद्य सुरक्षा प्लेटफॉर्म के रूप में परिवर्तित हुई। अगर हम बात करें नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट 2013 या राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम की, तो इसके द्वारा खाद्य अधिकार को वैधानिकता प्रदान की गई। इस अधिनियम के अंतर्गत लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली यानी कि टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के तहत अखिल भारतीय स्तर पर 75% तक ग्रामीण जनसंख्या तथा 50% तक शहरी जनसंख्या को कवर किए जाने का प्रावधान है, जो देश की कुल आबादी का 67% है। इसके अंतर्गत लक्षित समूह या प्राथमिकता वाले परिवार चावल, गेहूं एवं मोटे अनाज के लिए क्रमशः तीन रुपए, दो रुपए और एक रुपए प्रति किलोग्राम के निर्गम मूल्यों पर पांच किलो प्रति व्यक्ति प्रति माह खाद्यान्न प्राप्त करने के हकदार हैं। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के प्रारंभ होने के बावजूद भी अंत्योदय अन्न योजना के मौजूदा परिवार 35 किलो प्रति परिवार प्रति माह खाद्यान्न प्राप्त कर रहे हैं। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के अंतर्गत लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली का संचालन केंद्र और राज्य सरकारों की संयुक्त जिम्मेदारी के अधीन चलाई जाती है। केंद्र सरकार ने भारतीय खाद्य निगम के माध्यम से खाद्यान्नों की खरीद, भंडारण, ढुलाई और बल्क आवंटन की जिम्मेदारी ली है और राज्य के अंदर खाद्यान्नों के आवंटन, लक्षित परिवारों की पहचान करने, राशन कार्ड जारी करने और उचित दर की दुकानों के पर्यवेक्षण करने सहित अन्य कार्यों की जिम्मेदारी राज्य सरकार की होती है। लक्षित सार्वजनिक वितरण प्रणाली में सुधार के लिए कई वर्षों से नई पहल और नई तकनीक का प्रयोग किया गया है। अब हम एक एक कर इन पहल और तकनीक पर चर्चा करेंगे। हमें यह पता है कि टारगेटेड पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम संचालन में पारदर्शिता को बढ़ाने और नागरिक केंद्रित सेवा डिलीवरी को सुनिश्चित करने के लिए इस पूरी प्रक्रिया का कंप्यूटरीकरण किया गया है।
नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के अंतर्गत देश भर में 23.5 करोड़ राशन कार्ड का डिजिटलीकरण किया गया है और यह डिजिटलीकरण का कार्य 80% से ज्यादा लाभार्थी को कवर करता है। और राशन कार्ड की यह सूची प्रत्येक राज्य सरकार और केंद्र शासित प्रदेश के संबंधित पोर्टल पर उपलब्ध है। उसके अलावा 31 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों द्वारा गोदाम के भंडारण से संबंधित ऑनलाइन प्रबंधन के लिए सप्लाई चेन ऑपरेशन को ऑटोमेटेड किया गया है। कुछ राज्यों ने तो फेयर प्राइस शॉप पर खाद्यान्न उपलब्धता कब होगी इसकी जानकारी लाभार्थी को एसएमएस पर देने की व्यवस्था भी बनाई है और पीडीएस से संबंधित शिकायत को दर्ज करने के लिए टोल फ्री हेल्पलाइन और ऑनलाइन मैकेनिज्म को भी प्रारंभ किया गया है। पीडीएस में जो तकनीक में सुधार किया गया है, तो इस तकनीक की सुधार के द्वारा सही लाभार्थियों की पहचान सुनिश्चित हो पाई है, क्योंकि इसके अंतर्गत अभी तक 90% राशन कार्ड को आधार से जोड़ा गया है, जिस कारण देश भर में 4.9 lakh electronic point of sale device द्वारा कुल मासिक वितरण का 70% बायोमेट्रिक पहचान के आधार पर वितरित किया जाता है। और पिछले सात वर्षों में 4.39 करोड़ अयोग्य या नकली राशन कार्ड की पहचान भी की गई है। पीडीएस में लगातार सुधार की इस प्रक्रिया को बनाए रखने के लिए नियमित रूप से थर्ड पार्टी के द्वारा पीडीएस व्यवस्था का असेसमेंट या उसका आकलन किया जाता है। इस थर्ड पार्टी में आईआईटीज और आईआईएम जैसे संस्थान शामिल होते हैं। इसके अलावा देश में राशन कार्ड पोर्टेबिलिटी को one nation one ration card योजना के अंतर्गत प्रारंभ किया गया है, जिसमें हमें यह पता है कि यह मुख्य रूप से प्रवासी मजदूरों पर केंद्रित है, जिसका उद्देश्य प्रवासी मजदूरों के खाद्य सुरक्षा को सुनिश्चित करना है। और मार्च 2021 तक इसके अंतर्गत सभी लाभार्थियों को शामिल करने का लक्ष्य भी रखा गया है। इसके साथ ही छह राज्यों के छह जिलों में एक पायलट प्रोजेक्ट को प्रारंभ किया गया है, जिसका उद्देश्य है कि जितने भी सही लाभार्थी हैं जिनको कल्याणकारी योजनाओं की आवश्यकता है, तो इन सही लाभार्थियों को सभी कल्याणकारी योजना से जोड़ना। ये छह राज्य और छह जिले हैं, देखिए कौन कौन से: झारखंड का पलामू जिला, उत्तर प्रदेश का बाराबंकी, गुजरात का छोटाउदेपुर, आंध्र प्रदेश का गुंटूर, हिमाचल प्रदेश का मंडी और मिजोरम का हनाईथियल। इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत ग्रामीण विकास मंत्रालय द्वारा किए गए ईज ऑफ लिविंग सर्वे के लाभार्थी डेटा का मिलान पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के लाभार्थी डेटा से किया गया है।
ताकि यह पता चल सके कि एक लाभार्थी क्या सभी कल्याणकारी योजनाओं का लाभ प्राप्त कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा है। और यह जो पायलट प्रोजेक्ट किया गया तो इसमें यह पता चला है कि इकसठ प्रतिशत लाभार्थियों के द्वारा सभी योजनाओं से लाभ प्राप्त किया जा रहा है। और ठीक ऐसा ही एक कार्य किया जाएगा। वह कार्य यह होगा कि नेशनल फूड सिक्योरिटी एक्ट के लाभार्थियों के डेटाबेस का मिलान नेशनल पॉपुलेशन रजिस्ट्रार डेटा के साथ होगा। अब इस पायलट प्रोजेक्ट की सफलता से किस प्रकार के लाभ की प्राप्ति हो सकती है, तो देखिए, एक तो कल्याणकारी योजनाओं से संबंधित संस्थानों के पास एक समान डेटा की उपलब्धता होगी। इसके अलावा सही लाभार्थियों की पहचान भी सुनिश्चित होगी। फिर किसी भी लाभार्थी के छूटने की त्रुटि लगभग समाप्त हो जाएगी और सही लाभार्थी को सभी योजनाओं का एक साथ लाभ मिलेगा। इसी लाभ को देखते हुए स्वास्थ्य मंत्रालय ने एक प्रस्ताव दिया, जिसके अंतर्गत आयुष्मान भारत में सही लाभार्थियों की पहचान हेतु नेशनल फूड सिक्योरिटी डेटा के उपयोग की बात कही गई है। इसमें कोई दो राय नहीं कि तकनीक आधारित पीडीएस के कारण ही कोविड 19 महामारी में अप्रैल से नवंबर महीने की अवधि में 80 करोड़ लोगों की खाद्यान्न की सुरक्षा सुनिश्चित हो पाई। अगर हम यह कहें कि वैश्विक स्तर पर भारत के समान पीडीएस का संचालन नहीं हो पा रहा है तो इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। भारतीय पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम या सार्वजनिक वितरण प्रणाली ने न केवल महामारी के दौरान खाद्यान्न को उपलब्ध कराया, बल्कि इस अवधि में इस प्रणाली में मौजूद काफी विसंगतियों को दूर भी किया गया। हालांकि कमियां अभी भी मौजूद हैं, जैसे अभी भी शत प्रतिशत कंप्यूटराइजेशन नहीं हुआ है, अभी भी इस प्रणाली में पारदर्शिता में कमी है, अभी भी लीकेज की समस्या मौजूद है, या यूं कहें कि भ्रष्टाचार की समस्या मौजूद है, और सही लाभार्थियों को अभी भी पूर्ण रूप से शामिल नहीं किया गया है। बायोमेट्रिक व्यवस्था जरूर लाई गई, लेकिन इससे संबंधित समस्या है। समस्या यह है कि बायोमेट्रिक के अंतर्गत जो फिंगरप्रिंट लिए जाते हैं उसी से लाभार्थी की पहचान सुनिश्चित होती है, लेकिन दैनिक आधार पर काम करने वाले ये जो मजदूर होते हैं, जिनका मुख्य कार्य शारीरिक श्रम होता है, तो ऐसा भी होता है कि शारीरिक श्रम के दौरान इनके फिंगरप्रिंट घिस जाते हैं, जिसके कारण फेयर प्राइस शॉप पर जब ये अपनी पहचान बायोमेट्रिक में देते हैं तो फिर इनकी पहचान नहीं हो पाती है। और इसके अलावा इंटरनेट की पहुंच एवं स्पीड की कमी भी एक समस्या है।
परंतु आशा यह है कि समय के साथ साथ ये कमियां दूर हो जाएंगी। तो इस प्रकार संपादकीय से संबंधित इस वीडियो में हमने आज पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम में जो तकनीक का प्रयोग किया गया है तो वो कौन-कौन सी तकनीक है, इन तकनीकों के प्रयोग के द्वारा किन उद्देश्यों को प्राप्त किया जाएगा, इसके साथ ही वर्तमान में पीडीएस में क्या विसंगतियां मौजूद हैं, इस पर हमने चर्चा की। यह रहा इससे संबंधित प्रश्न। प्रश्न है कि तकनीक के प्रयोग ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली के रूप को बदल दिया, कैसे? इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.